मित्रों नमस्कार, आज आज आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे गुजरात, हिमाचल और दिल्ली नगर निगम चुनाव की। चुनाव संपन्न हो चुके हैं। कल गुजरात में आखिरी चरण का चुनाव था और उसके बाद टीवी चैनलों ने अपने एग्जिट पोल दिए। इन एग्जिट पोलों से जो निष्कर्ष निकलता है उसके अनुसार एमसीडी में आम आदमी पार्टी बड़े मतों के साथ, बड़ी सीटों के साथ एमसीडी में राज करने वाली है। हिमाचल में बीजेपी चुनाव हार रही है। वहाँ की जो परंपरा है एक बार कांग्रेस और एक बार बीजेपी, वो जारी रहने वाली है। और गुजरात में इस बार बीजेपी पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा सीटों से सरकार बना रही है। तो ये तीन exitpoll के जो आए हैं नतीजे, उसके बेस पे हम कह सकते हैं। तो मित्रों, आपको पता है कि गुजरात में एक सौ बयासी सीटें हैं और उन एक सौ एक सौ बयासी सीटों के लिए प्रधानमंत्री ने सत्ताईस रैलियां की थी। प्रधानमंत्री की वैसे नॉर्मली एक दो रैलियां होती हैं, लेकिन मोदी जी कोई चुनाव हा-, नहीं हारना चाहते हैं, तो उन्होंने बहुत मेहनत की और सत्ताईस रैलियां की। तो उनके कारण उनका जो एक उनके मन में है कि संजय जोशी जो उनके प्रतिद्वंदी रहे हैं, उनकी पार्टी में ही महासचिव थे, तो उनके समय एक सौ सत्ताईस सीटें मिली थी बीजेपी को और उसके बाद से मोदी जी एक सौ सत्ताईस सीटें नहीं लेके आए। उसके बाद वो एक सौ पंद्रह लेके आए, फिर वो एक सौ सात लेके आए, फिर निन्यानवे लेके आए। तो अभी ये चुनौती है उनके सामने कि संजय जोशी का रिकॉर्ड तोड़ना है और जोशी जी ने जो एक सौ सत्ताईस सीटें जीती थी उसको जिताकर एक, एक सौ उनतीस से एक सौ चालीस के बीच का उनका वैसे जो टारगेट था एक सौ पचास का था, पर जो exitpoll आ रहे हैं उनमें ऐसा लग रहा है कि एक सौ उनतीस तीस के आसपास बीजेपी को सीटें मिल रही हैं। और अगर ऐसा होता है तो मुझे लगता है कि बीजेपी की बड़ी जीत होगी। अब वो जो संजय जोशी वाला मामला है वो उनका इंटरनल मामला है। तो मित्रों, जो हम गुजरात के हम टीवी चैनलों की बात करें तो उसमें जी न्यूज़ ने एक सौ दस से एक सौ पच्चीस सीटें दिखाई हैं और आपका जो कांग्रेस है उसको अस्सी सीटें दिखा रहे हैं, आम आदमी पार्टी को पाँच सीटें। इंडिया न्यूज़ एक सौ सत्रह से एक सौ चालीस सीटें बीजेपी को दिखा रही है, इक्यावन से चौंतीस सीटें कांग्रेस को और तेरह सीटें करीबन आम, आम आदमी पार्टी को।
और जो टीवी नाइन है वो एक सौ अट्ठाईस सीटें दिखा रहा है, पैंतालीस सीटें दिखा रहा है। जो चाणक्य है, जो सबसे सटीक होता है चाणक्य का, वो दिखा रहा है बीजेपी को करीबन 150 सीटें। तो मुझे लगता है चाणक्य का कहीं नज़दीक होता है सच्चाई के, बाकी तो हमने देखे हैं कि वो आ, पिट जाते हैं। तो चाणक्य 150 सीटें कह रहा है, कांग्रेस को 40 सीट के आसपास दे रहा है और आम आदमी पार्टी को करीबन 13 सीटें दे रहा है। तो मुझे लगता है उनका सटीक लग रहा है, क्योंकि जो माहौल है वो इसी तरह का दिख रहा है। हिमाचल की हम बात करें, यहाँ थोड़ा सा बीजेपी को झटका नज़र आएगा, झटका दिख रहा है हमें, क्योंकि यहाँ पे जो आज तक है उसने दिखाया है बीजेपी को करीबन 40 सीटें और कांग्रेस को 40 सीटें और बीजेपी को 34 सीटें दिखाई हैं। तो और दूसरा जो चाणक्य है उसने तैंतीस तैंतीस सीटें दिखाई हैं दोनों को और झुकाव दिखाया है कांग्रेस की तरफ। तो यानी हिमाचल में कांग्रेस की सरकार बन रही है और बीजेपी को सीटें कम हो रही है। और वहाँ पे जो बीजेपी में, बीजेपी ने कहा था कि रिवाज बदलेंगे, जो एक साल कांग्रेस का और एक साल बीजेपी का वहाँ पे राज राज होता है, तो उसमें हम बीजेपी लगातार दूसरा टर्म वहाँ पे लेगी और उसके लिए प्रधानमंत्री ने और तमाम नेताओं ने बहुत ज़ोर का ज़ोर लगाया था। लेकिन ऐसा लगता है कि शायद अभी तो रिजल्ट आएंगे तो पता लगेगा, तो ये तो अनुमान है, तो इस अनुमान के हिसाब से फिर उसमें देखते हैं कि कौन कितना पानी में है। लेकिन जो exitpoll बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि बीजेपी वहाँ पे हार रही है और कांग्रेस चुनाव जीतेगी। और एमसीडी का चुनाव तो कमाल कर रहा है। एमसीडी में सभी जो टीवी चैनल हैं वो बता रहे हैं कि जैसे आज तक ने बताया कि दिल्ली में जो एमसीडी है 250 में से 171 सीटें आम आदमी पार्टी को मिल रही हैं, कांग्रेस और ख़त्म हो गई है केवल 7 सीटें, बीजेपी को 91 सीटें। टाइम्स नाउ बता रहा है 150 से 156 सीटें आम आदमी पार्टी को और बीजेपी को बता रहा है वो 94। इंडियन न्यूज़ भी 70 से 90 सीटें बता रहा है भाजपा को और आम आदमी पार्टी को 175 सीटें, और जी न्यूज़ भी आम आदमी पार्टी को 148 सीटें दे रहा है। तो कुल मिला के, और चाणक्य भी यही कह रहा है, चाणक्य भी आम आदमी पार्टी को एक सौ, एक सौ पचास से ऊपर सीटें दे रहा है। तो इसका मतलब लगभग आप ये मान के चलिए कि नगर निगम में एमसीडी आ रही है। और एमसीडी आने का क्या कारण है? देखिए, एमसीडी का जो वोट बैंक है वही वोट बैंक विधानसभा में भी है, और विधानसभा में आम आदमी पार्टी को बहुत बड़ी जीत मिली थी। पहली बार 67 सीटें, 70 में से 67 सीटें मिली थी, और दूसरी बार सत्तर में से बयासठ, बासठ, सिक्सटी टू सीटें मिली थी। और इनका जो वोटर है वो झुग्गी बस्ती आम और अनऑथराइज कॉलोनी, ई रिक्शा, तांगा, जो काम करने वाले लोग हैं, महिलाएं हैं जिनको फ्री बस में टिकट मिला है। और अब इन्होंने जो आर डब्ल्यू ए को आ, मिनी आ, पार्षद का दर्जा देने की बात कही है, तो इसके कारण आम आदमी पार्टी को बड़ा वहाँ पे बहुमत मिलने वाला है। और महिलाओं का जो कामकाजी महिलाएं हैं जो घरों में काम करती हैं, उनके लिए तो जो फ्री बस पास जो दिया है केजरीवाल ने, वो वाकई बड़ा काम किया, क्योंकि उन महिलाओं को आने जाने में ही तीन चार हज़ार रुपये खर्च हो जाते थे। तो ये ये आ, आ, उनको फ्री मिलने के बाद वो आसानी से दूर से भी काम करने के लिए आ सकते हैं और एक से ज़्यादा कॉलोनियों में भी जा सकते हैं। तो इस तरह से केजरीवाल ने जो फोकस किया है, टारगेट किया है, चाहे वो फ्री बीज को लेकर सुप्रीम कोर्ट कुछ कहें, मोदी कुछ कहें, लेकिन उन्होंने अपना पर्पस सॉल्व कर लिया और वो चुनाव जीत रहे हैं। हालांकि उनको गुजरात में उनकी एंट्री ठीक ठाक होगी, आठ से दस सीटें उनको मिल रही हैं और उनको वोट परसेंटेज भी दो तीन परसेंट वहाँ मिल रहा है। और हिमाचल में हालांकि उनको कुछ खास नहीं मिला है। आ, तो देखते हैं कि अब इसका जो रिज़ल्ट आएगा तब कितना आएगा, लेकिन मोटे तौर पे हम कह सकते हैं कि एमसीडी में आम आदमी पार्टी, हिमाचल में कांग्रेस और गुजरात में bjp सत्ता में आ रही है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे। नमस्कार, thank you.